अभी पत्रकार बंदूओं को नमस्कार पिछले कई दिनों से भारती जनता पार्टी जूट और भ्रह्म फैलाने के काम में लगी हुई है और कई हतकंडे दिल्ली में अपनाए उन्होंने हमारी पार्टी को तोड़ने का प्रयास किया चुनाओ लड़ रहे तीन बार से चुनाओ हर रहे 27 साल से भारती जनता पार्टी दिल्ली में चुनाओ हर रही तो जब चुनाओ हर गए तो प्रयास किया आम आदमी पार्टी को खतम करो अरविंद केजरिवाल को खतम करो इनके विधायकों को तोड़ो इनके नेताओं को तोड़ो उसमें भी फेल हो गए अब जब जीत नहीं पा रहे हैं तो कहरें मुख्यमंत्री आवास पे कबजा कर लो तो मुख्यमंत्री के आवास पे कबजा करने की नई लालसा और इक्षा क्योंकि मुख्य मंत्री तो बना नहीं पाते, 17 साल से चुनाओ हार रहे हैं, 27 साल से, 27 साल का बनवास बहुत बड़ा बनवास होता है, 27 साल से भाजपाई चुनाओ हार रहे हैं, तो अब वो मुख्य मंत्री के आवास पे कब्जा करना चाहते हैं, और ये बात मैं क्यों कह रह उसको लेके इन्होंने दुस्प्रचार फैलाया ये वो प्रमाण पत्र है जिसमें साफ तोर पे लिखा है कि अर्विंद केजरिवाल जी ने घर को खाली कर दिया मुख्यमंत्री का आवास अर्विंद केजरिवाल जी ने खाली कर दिया ये उसका प्रमाण है लिखके दिया हुआ है दूसरी बात मुख्यमंत्री के तौर पे आतिसी जी को उस आवास में जाना था तो उन्होंने ये दो पत्र है जिसके बारे में कहने के बावजूद वो मुख्यमंत्री का आवास आतिसी जी को उस लॉट नहीं किया जा रहा है जो की दिल्ली की मुख्यमंत्री हैं तीसरी बात उन्होंने वहां पर मुख्यमंत्री का कैम कार्याले बनाकर मीटिंग सुनू की तो वो मीटिंग करने के बावजूद वहाँ के स्टाफ को खाली करा दिया कैम कार्याले भी वहाँ नहीं चलेगा तो भारती जनता पार्टी जो चुनाव सत्थ साल से दिल्ली में नहीं जीत पा रही है आम आदमी पार्टी को खतम करने का प्रयास कर लिया अर्विंद केज्रिवाल की राजनीती को खतम करने का प्रयास कर लिया आम आदमी पार्टी के नेताओं की राजनीती को खतम करने का प्रयास कर लिया तो अब जो चुनाव नहीं जीत पाते मुक्खे मंतरी नहीं बना पाते वो मुख्यमंत्री के आवास पे कब्जा करना चाहते हैं जहां तक ये फैला जा रहा है चाभी नहीं दिया वो भी एक जूट है उसका भी प्रचार कर रहे हैं भाजपई तो कुल मिला के ये जो एक भ्रह्म और जूट भाजपा के लोग फैला रहे थे उसके संबंद में आपनों को जानकारी देनी थी इनका नाम ही भारती जुटा पाटी है जूट बोलने का लामा कुछ करते नहीं केजरिवाल साहब ने पहले भी मैंने बताया था मुख्यमंत्री आवास उन्होंने खाली किया और ये उसका लिखित प्रमाण है सरकारी प्रमाण है इसमें लिखा हुआ है कि अरविंद केजरिवाल जी ने मकान खाली कर दिया नहीं किया गया उसमें भाजपा वाले कब्जा करना चाहते है मुख्यमंत्री का हावास चुनाओ जीत नहीं पाते कम से कम मुख्यमंत्री का हावास ही कब्जा करने ये बाजपा की कोशिश्ट हो चुगी दि तस्वीरे आई थी मीटिंग लिया था कैम कार्याले में बावजूद इसके उनको अलोट नहीं किया जा रहा है और वहां से कैम कार्याले भी खतम कर दिया गया है अब भाजपाईयों से पूछें वो बताएंगे आपको यह क्या है भया पढ़ लीजे आप इसको मैं पढ़ देता हूँ यह तो साफ साफ लिखा हुआ है यह चिठी ले पी डव्लू डी डिपार्टमेंट गौर्णमेंट जी एडी डिपार्टमेंट का है यह देख लीजी आप कितनी बार पत्र लिखके उस घर को लॉट करने के लिए का है आदिशी जी ने अभी तब और जवाब क्या है यह डेट दोनों मैंने बता दी आपको दस एक आठ तारीक को और एक हाँ आठ तारीक का है आठ अक्टूबर यह एक पत्र लिखा है नहीं एक पत्र लिखा है सब कितनी बार पत्र लिखा है मुक्यमंत्री ने उस प्रसिक्स फ्लैक स्टाफ को लाउक्मेंट के लिए नमबर एक नमबर दो जो तस्वीरे आए थी उसकी और डीटेल आपको मिल जाएगी मैंने आपको यह पत्र जो दिखाया इसके बावजूद मैंने आपको बताया कि कैम कार्याले की तो तस्वीर आपने देखी थी मीटिंग लिया था वहाँ पर तो उसको भी खाली करा दिया गया मकान भी अलाउट नहीं किया जा रहा है तो जबरन कब्जा करने की कोसिस है उस मकान पर जो लोग चुनाव नहीं जीत पाते 27 साल से उनका सामान जाने की तस्वीर आई थी तो क्या सामान अभी वहाँ है उनका उनका सामान है और सामान जाने की जो तस्वीर आई थी तो उनका सामान है वहाँ पर तब देखें उस सामान के साथ क्या करते हैं लोग उस सामान की चोरी करते हैं डकैती करते हैं, गायब करते हैं, बाच पाई कुछ कर सकते हैं। देखिए पहली बात तो मैं बार बार यह कहता हूँ, मुझे वो थर्मामीटर राज तक नहीं मिला, जिससे ये तैं हो कि हम इस पार्टी का वोट लेते हैं या उस पार्टी का वोट लेते हैं। उसके बाद 2015 के चुनाओं में हमको 66 सीट मिली, बीजेपी को 3 सीट मिली, कॉंग्रेस पार्टी को 0 सीट मिली यानि की कॉंग्रेस बीजेपी दोनों का वोट आम आदमी पार्टी को 2013 में भी मिला, 2015 में भी मिला फिर 2020 में हमको 62 सीट मिली, बीजेपी को 8 सीट मिली, कॉंग्रेस पार्टी को 0 सीट मिली 2020 में हमको कांग्रेस बीजेपी दोनों का वोट मिला, तो हमको दोनों का वोट मिलता है क्योंकि आम आदमी पार्टी का जो मॉडल है, हमको जाती धरम की राजनीती तो करते नहीं हम सिच्छा की स्वास्त की बिजली की पानी की इसकी बात करते हैं उसका लाग हर वेक्ति को मिलता है वो किसी भी जाती धर्म का हो तो सब की उमेदें होती है कि ये राजनीतिक दल हमारे छेतर में आना चाहिए और इसी के कारण हर्याना में जैसा आपने कहा कई जहों प पर 43 जार वोट मिला है कई जगों पर हमें 20 जार से ज्यादा वोट मिला है लगबग दो प्रतिशत के वो आसपास वोट मिला है लेकिन वोट कई जगों पर हमें अच्छा मिला है हर्याना में अब जो आम आदमी पार्टी के लिए सुख़द और अच्छी खबर है वह है जम प्रामु कस्मीर में आम आदमी पार्टी के नेता महराज मली जो बहुत लंबे समय से आम आदमी पार्टी से जुड़े हैं वो वहाँ पर चुनाव जीते हैं और पूरे चुनाव प्रिशार के दौरान उन्होंने दिल्ली मॉडल की चर्चा की, सिक्षा स्वास्त के मॉडल की चर्चा की, केजरिवाल जी के मॉडल की चर्चा की, तो अर्विंद केजरिवाल का करवां देश के पांच राज्यों की विधान सबाओं में पहुँच चुका है, हमारी सीधी इंट्री हो चुकी है, तो आम आदमी पार्टी का विस्तार पूरे देश में हो रहा है, ये हमा इस्वार यह हार रही है लेकिन अगर आप गड़बंदन की बात कर रहे हैं तो खुली तस्वीर की तरह सामने दिख रहा है भई आपने लोकसभा के चुनाओं में गड़बंदन किया आपको मिले 47 प्रतिसत वोट इंडिया गड़बंदन को उसी हरियाना में 47 परसेंट वोट आपने विधान सबा के चुनाओं में मुख्य मंतरी तो कॉंग्रेस का बनना था सरकार कॉंग्रेस की बननी थी हम लोग कह रहे थे गड़बंदन कर लो गड़बंदन कर लो गड़बंदन नहीं किया अब इसके बारे में कॉंग्रेस पार्टी से पूछिए उन्होंने क्यों नहीं किया अब उनके बहुत सारे बयान उनके नेताओं के सोसिल मीडिया पे वाइरल हो रहे हमको कुछ समझते ही नहीं थे तो अब आप उनसे पूछे ये बारे में हमने तो अपना प्रयास किया हमने अपने गड़वंदन का धर्म निबाते हुए प्रयास किया कि उनके साथ समझोता हो जाए वहाँ पे भारती जनता पार्टी के दस साल के कुसासन को हटाया जाए और पूरे चुनाओं में भी हम लोगों ने प्रचार इसी बात पे फोकस रखा कि बीजे पी का कुसासन हटना चाहिए और भी दूसरे राजमीतिक दलों ने भी इसकी चर्चा की लेकिन आपने देखा कि उन्होंने गड़बंदन नहीं किया आपके लेकिन चुनाओं में तो अब आप दोनों बात एक ही साथ कह रहे हैं एक तो कह रहे हैं कि वो चाहते भी थे और कुछ मानते भी नहीं थे तो जो आदमी कुछ मानता भी नहीं है आम आदमी पार्टी को वो वो चाहता कैसे था कि गड़बंदन हो जाए आपको यह तो मैं सुना देता हूं आपको आपकी एक्छा है तो मैं सुना दे रहा हूं तो तो कोई फैक्टर ही नहीं मानते थे वो कह रहे हैं बोर हो रहा है आम आदमी पार्टी का नामी लेगा फिर आप आप कह रहे हैं चुनाओ हारने के बाद वो कह रहे हैं हम चुनाओ के पहले का वीडियो है एबी पी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी